देहरादून से दुबई, सिंगापुर समेत पाँच देशों के लिए अब मिलेगी उड़ान। नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल uae khabar पर। देखिए, अब आपको उड़ानें मिलने वाली है, वो भी देहरादून से दुबई के लिए। इसके अलावा भी कुछ इंटरनेशनल फ्लाइटें आपको दी जाएंगी। देखिए, उत्तराखंड सरकार देहरादून से पांच देशों के लिए उड़ान शुरू करने की तैयारी कर रही है। इसके लिए उत्तराखंड नागरिक उड्डयन विकास प्राधिकरण ने इच्छुक एयरलाइंस से उत्तराखंड एयर कनेक्टिविटी स्कीम के तहत आवेदन मांगे हैं। प्राधिकरण योजना के तहत चयनित एयरलाइंस को इन उड़ानों में होने वाले नुकसान की भरपाई करेगा। देखिए, उत्तराखंड नागरिक उड्डयन विकास प्राधिकरण यानी कि यूकाडा की ओर से इसके लिए गुरुवार को एडवर्टीजमेंट जारी किया गया है। इसमें उत्तराखंड एयर कनेक्टिविटी स्कीम के तहत सात घरेलू और पांच इंटरनेशनल रूट पर सेवाएं संचालित करने की जानकारी दी गई है। घरेलू सेवाएं देहरादून के साथ ही पंतनगर एयरपोर्ट से संचालित होंगी, जबकि इंटरनेशनल सेवाएं सिर्फ देहरादून एयरपोर्ट से संचालित होंगी। यूकाडा के ए सी ई ओ दयानंद सरस्वती ने बताया है कि इसके लिए एयरलाइंस ने एयरलाइंस से तीन अगस्त तक आवेदन करने को कहा गया है। इसके बाद पाँच अगस्त को वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए एयरलाइंस ने एयरलाइंस से इस पर आगे विचार विमर्श किया जाएगा। विज्ञापन की शर्तों के अनुसार उत्तराखंड सरकार एयरलाइंस को इन उड़ानों के लिए वायबिलिटी गैप फंडिंग के तहत कॉस्ट माइनस रेवेन्यू मॉडल या बिना बिक्री वाली टिकटों पर नुकसान की भरपाई करेगी। सरकार इसी योजना के तहत पहले से ही देहरादून के जैली ग्रांट से नेपाल के काठमांडू एयरपोर्ट के बीच इंटरनेशनल सेवा शुरू करने के लिए प्रक्रिया प्रारंभ कर चुकी है। सितंबर तक इस सेवा के शुरू होने की उम्मीद है। तब तक देहरादून के जैली ग्रांट एयरपोर्ट पर कस्टम ऑफिस भी खुल जाएगा। बता दें, इंटरनेशनल मार्ग जो जिसके लिए फ्लाइटें मिलेंगी वो होगा देहरादून से दुबई, देहरादून से सिंगापुर, देहरादून से कोलंबो, देहरादून से बैंकॉक और देहरादून से कुआलालंपुर। और जो सेलेक्टेड घरेलू मार्ग यानी घरेलू ए, मतलब कि डोमेस्टिक फ़्लाइटें जो आपको मिलेंगी वो देहरादून से भोपाल के लिए मिलेगी, देहरादून से चेन्नई के लिए मिलेगी, देहरादून से पटना के लिए मिलेगी आपको विमान, पंतनगर से मुंबई के लिए आपको विमान मिलेगा, दिल्ली के लिए मिलेगा, कोलकाता के लिए मिलेगा और बैंगलोर के लिए आपको विमान मिलेगा। वहीं आपको बता दें कि इससे पहले एक और खबर सामने आई थी जहां पर इंडिगो जो है उसने भी कुछ फ्लाइटें जो है संचालन करने की बात कही थी, जिसमें तीन शहर मैंगलोर, कोयम्बटूर और तिरुचिरापल्ली बीच अबू धाबी के लिए सीधी उड़ानें जो हैं वो शुरू की जाएगी और ये उड़ानें भी अगस्त से शुरू होंगी। तो ये एक बेनिफिट मिलने वाला है भारतीय लोगों को फ्लाइट को लेकर।
हेलो, वीज़ा एक्सपायर हो गया है, पैसे भेजो नहीं तो भाई को होगी जेल। हेलो, आपका भाई दुबई में है और उसका वीज़ा एक्सपायर हो गया है, वीज़ा खुलवाना है, जल्दी एक लाख रुपए भेजो नहीं तो पाँच साल जेल की सज़ा हो सकती है। ये कॉल आया एक महिला को, जिसके बाद वो महिला ठगी का शिकार हो गई। साइबर अपराधियों ने दुबई में काम करने वाले युवक की बहन को फ़ोन कर एक लाख रुपए का डिमांड किया और ठगी कर ली। मामला गोपालगंज के थावे थाना क्षेत्र का है। पीड़ित युवती इसरत जहां ने इस मामले को लेकर साइबर थाने में प्राथमिकी दर्ज कराई है। साइबर पुलिस ने केस दर्ज करके मामले की जांच जो है वो शुरू कर दी है। मामला इस प्रकार है कि इसरत जहां को साइबर अपराधियों ने व्हाट्सएप कॉल करके बताया कि उसका भाई दुबई में है और उसका वीज़ा एक्सपायर हो चुका है। कॉल करने वाले ने कहा कि अगर तुरंत एक लाख रुपए नहीं भेजे गए तो उसके भाई को पाँच साल की जेल की सज़ा हो सकती है। इसके बाद कुछ ही देर में इसरत जहां के भाई की आवाज़ में एक इंटरनेट कॉल आया, जिसमें एक लाख रुपए तुरंत भेजने की बात कही गई। घबराई इसरत ने तुरंत अपने भाई से संपर्क किया और सत्तर हजार रुपये उस अकाउंट में भेज दिए, जिसका विवरण कॉल करने वालों ने दिया था। इसके कुछ समय बाद फिर तीस हजार रुपए की मांग की गई। इसरत ने दूसरे से कर्ज लेकर वो पैसा भी भेज दिया। बाद में जब इसरत ने दुबई में अपने भाई जैन अली से बातचीत की तो मामला फर्जी निकला और इस तरह वह साइबर अपराधियों ने भावनात्मक ब्लैकमेल करके परिवार से एक लाख रुपए ऐंठ लिए। पुलिस ने लोगों से अपील की है कि वह ऐसे फ़ोन कॉल और मैसेजेस से सावधान रहे। साइबर अपराधी कभी भी सीआईडी, कभी सीबीआई या पुलिस बनकर भोले भाले लोगों को ठगने का कोशिश करती रहती है। पुलिस ऐसे मामलों में सक्रियता से कार्रवाई कर रही है और लोगों को सतर्क रहने की सलाह दे रही है। बता दें कि ऐसा आपके साथ भी हो सकता है, आपको भी फ्रॉड कॉल्स आ सकते हैं और आपसे इसी तरीके का बात बनाकर बोला जा सकता है। उसके बाद आपसे पेमेंट करने के लिए कहा जाएगा। अगर ऐसा सिचुएशन आपके सामने आता है तो सबसे पहले जो भी आपके परिजन हैं उनसे कॉल करके बात कर लें और मामले को पूरी तरह से समझ लें। उसके बाद ही सोच समझ कर पैसे ट्रांसफ़र करें, वरना आप भी ठगी के शिकार हो सकते हैं। तो सावधान रहिए क्योंकि आजकल साइबर क्राइम काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया है। हालांकि यूएई में ऐसे क्राइम्स पर रोक लगाने के लिए कई सारे नियम कानून लागू किए गए हैं, लेकिन साइबर अपराध जो है वो कहीं से भी हो सकता है, ज़रूरी नहीं है कि वो यूएई से ही हो। दुबई में युवक की मौत की खबर वायरल, परिजन परेशान। नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल uae khabar पर। देखिए, सोशल मीडिया पर एक भारतीय व्यक्ति की मौत की खबर वायरल हो रही है। दुबई में होटल में काम करने वाले गांव मथुरापुर मोड़ निवासी शक्ति कंबोज की मौत होने के लिए मौत होने की पोस्ट जो है वो सोशल मीडिया पर डाली गई। पोस्ट के वायरल होने के बाद परिजन के पास जानकारी पहुंची, जिसके बाद परिजन परेशान हो गए और जानकारी जुटाने के लिए भटक रहे हैं कि आखिर सही में जो युवक है उनका वो ठीक है या फिर उसकी मौत हो गई है। परिजनों ने एसडीएम से मिलकर भारतीय दूतावास से संपर्क कर वास्तविक स्थिति का पता लगाने का मांग किया है। गांव मथुरापुर मोड़ निवासी रमेश चंद्र का 25 वर्षीय पुत्र शक्ति कंबोज करीब ढाई वर्ष पहले शारजाह दुबई में एक होटल पर काम करने के लिए गया था। बुधवार की देर शाम सोशल मीडिया पर दुबई से सैयद फरहान नाम का एक व्यक्ति था, उसने सोशल मीडिया पर एक पोस्ट डाली थी जिसमें शक्ति कंबोज की मौत के बारे में जानकारी दी गई थी। उसके परिजनों तक यह सूचना पहुंचाने की बात उस पोस्ट में कही गई थी। परिजनों तक सूचना पहुंचते ही परिवार में कोहराम मच गया। परिजनों ने तत्काल पोस्ट डालने वाले व्यक्ति और शक्ति कंबोज से जुड़े लोगों से कांटेक्ट करने की कोशिश की। खोजबीन के दौरान शक्ति कंबोज की मौत वाली पोस्ट जो है वो हटा ली गई। बेटे से फिलहाल परिजनों का संपर्क भी नहीं हो पा रहा है। अब परिजन वास्तविक स्थिति जानने के लिए बेहद परेशान है। बता दें कि पिता रमेश चंद्र, उसके अलावा उसके जितने भी परिवार हैं वो बृहस्पतिवार को एसडीएम कुंवर बहादुर सिंह से मिले और मामले की जानकारी दी। उन्होंने दुबई में भारतीय दूतावास से संपर्क कर वास्तविक स्थिति का पता लगाने की बात कही है। एसडीएम ने जिला प्रशासन की मदद से भारतीय दूतावास से संपर्क साधने का परिजनों को आश्वासन भी दिया है। तो बता दें कि ऐसा स्थिति आप समझ सकते हैं कि किसी के परिवार के लिए कैसा हो जब उसका कोई अपना जो है उसके बारे में खबर मिले कि उसकी मौत हो गई है, जबकि ये एक सोशल मीडिया पोस्ट है जो कि सामने आई परिजनों के पास। हालांकि कोई ऑथराइज व्यक्ति ने फ़ोन करके नहीं बताया कि ऐसी कुछ दुर्घटना हुई है। ऐसे में परिवार अभी फ़िलहाल असमंजस में है कि आखिर उनके बेटे के साथ हुआ क्या है, उनका बेटा सचमुच में उसके साथ कोई दुर्घटना हो गई या फिर ये महज एक मजाक था। हालांकि परिवारों का कहना है कि उनके बेटे या फिर जिसने पोस्ट डाली उनसे वो कांटेक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन उनका कोई भी कांटेक्ट नहीं हो पाया है। इसीलिए वो एसडीएम के पास पहुंचे और वहां पर उन्होंने गुहार लगाई है कि कृपया इस मामले को सुलझाया जाए और उन्हें बताया जाए कि आखिर उनका बेटा जो है वो शारजाह में ठीक है या नहीं। तो बता दें कभी-कभी ऐसे अजीबो-गरीब मामले सामने आ जाते हैं। हो सकता है कि उस व्यक्ति को किसी ने किडनैप कर लिया हो या फिर और भी बहुत चीज़ें हो सकती हैं अगर सोचा जाए तो, लेकिन कार्रवाई की जा रही है। ऐसे में जल्द से जल्द पता लगाया जा रहा है कि आखिर उस लड़के के साथ क्या हुआ है और जब इसके बारे में खबर निकल कर सामने आएगी, क्लियरेंस मिलेगा तो हम भी आप तक पहुंचा देंगे खबर। फिलहाल के लिए बने रहिए ऐसी तमाम खबरों के लिए uae khabar पर।